बिट्टू उठ आज इसे तेरा इस्कूल खुल गया है जा इस्कूल जा आज हमारा इस्कूल खुल रहा है मेरे पेट में दर्द हो रहा है बहुत तेज दर्द हो रहा है एक साल बाद इस्कूल खुल रहा है उसमें भी बहाने बना रहा है जा स्कूल जा जा कितनी अच्छी नीद आ रही थी इसकूल चला स्कूल पापा मैं आज स्कूल बाइक लेके जाओं कौन सी बाइक खाली खाली हाँ कहना है अरे कपड़े पहन के तो जा आज बहुत दिन बाद इसकूल खुला है तुम बच्चो ने पूरे साल ओनलाइन किलास में मुझे जितना परेसान किया था जितनी नौटंकी की थी आज सब निकालूंगा एक एक के हाथ पैर तोडूंगा मैं बहुत गुस्से में हूँ सर अंदर आ जाएं कम कम क्या बोला कम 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 का मतलब होता होगा रोज रोज इसकूल क्यों आते हो कम कम आया करो कभी कभी आया करो चल चल घर वापस चल ठीक है सर हम घर वापस जा रहे हैं क्या घर वापस जा रहा हूँ अंदर आओ और कपड़े पहन के क्यों नहीं आए मुझ उठाया और नंगे चले आए कहा है तुम दोनों के कपड़े कपड़े गर्मी हो रही है कपड़े कौन पहनता है गर्मी हो रही है गर्मी हम तो पागल है जो हमने कपड़े पहने है कल से स्कूल के कपड़े पहन के आना क्लास में बैठो कहा बैठ हूँ कहा बैठेगा मेरे सर में बैठ जा जहाँ खाली कुर्सी है वहाँ बैठ जा काजल के बगल में बैठ जा काजल के पास मुझे शर्म आ रही है ओ मम्मी ओ पापा अरे तू पढ़ाई करने आया है या नोटेंकी करने बैठ बैठ हाँ हाँ बैठता हूँ बहुत शर्म आ रही है बहुत शर्म आ रही है सर अंदर आ जाओ अरे महराज तू मत आ मैं लेने आ रहा हूँ अरे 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 बहुत शर्म आ रही है इतना दिमाग पड़ाई में लगा लिया कर वहां शर्म आ रही है तो यहां बैट सर मैं गहां बैठ हूँ तेरे लिए special दर्बार लगाऊं क्या धोल नगाडे बजाऊं तब बैठेगा कॉपी किताब स्कूल बैक कुछ लाया है नहीं सर नहीं लाया लाना भी मत पड़ना तो है नहीं पूरे साल स्कूल की छुट्टी में क्या सीखा असुना मैंने मोबाइल में एक से एक गेम खेलना सीखा अरे सर क्या बताऊं मोबाइल में एक से एक खतरनाक खतरनाक गेम है कुछ पढ़ना लिखना भी सीखा या यही सब सीखा परेशान कर दिया इसने आह बहुत तेज दर्द हो रहा है क्या हुआ हमारे स्कूल के प्रिंसिपल को बाइक से आ रहे थे रास्ते में इनका एक्सिडेंट हो गया और चलाओ तेज बाइक मैंने कई बार बोला प्रिंसिपल सर धीरे धीरे बाइक चलाया करो लेकिन नहीं देखो आज क्या हुआ मैं डॉक्टर इनका इलाज करना है कहा लिटाओ इनको प्रिंसिपल का कमरा वहाँ है चलो चलो मैं अभी आ रहा हूँ तब तक पढ़ाई करो डॉक्टर साहब कब तक ठीक हो जाएंगे हमारे प्रिंसिपल कम से कम एक दो महिना तो लगेगा ठीक होने में इनके हड्डिया तूट गई है इनको आराम करने दो मैंने इनको दर्द कम करने का इंजेक्शन लगा दिया है थोड़ी देर में दर्द कम हो जाएगा लगता है इनको नीद आ गई है थोड़ी देर आराम करने दो सर अंदर आ जाओं तो यहां क्यों आया है जा क्लास मजा मैं आ रहा हूँ हमारे प्रिंसिपल कहा है क्या हुआ उनको अरे क्लास मजा जा कौन है ये ये बिट्टू है पूरे स्कूल में सबसे सैतान बच्चा है ये थोड़ी देर यही बैठ जाता हूँ जा क्लास मजा कहां बैठू कहां बैठू कहां बैठू कहां बैठू यहां बैठ जाता हूँ अरे अरे ऐसा मत कर कितनी मजेदार कुरसी है बिट्टो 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 हमारे प्रिंसिपल मुझे लगा कुरसी है हाह, हाह, आमग... आ एम चया, यह नहीं रहे अरे, भागो, हाह